हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी Madame Web नाम की मूवी को देखकर कंप्लीट किया है। फाइनली मैंने देख डाली है। मुझे देखने का कुछ मन तो था नहीं, लेकिन फिर भी देखना था तो देख लिया। एंड hindi में अवेलेबल है, दो घंटे की मूवी की लेंथ है। एंड let me tell दोस्तों, it's a crap यार। मतलब ना तो कहानी अच्छी है, ना किरदार अच्छे हैं, ना राइटिंग अच्छी है, ना डायरेक्शन अच्छा है, ना पेसिंग अच्छी है, ना पोटेंशियल है, ना कोई ट्रीटमेंट है, ना कोई इंटेंसिटी है, ना एक्साइटमेंट है, ना थ्रिल है, ना कुछ भी ऐसा जिसको देखते रहने का मन करे या आगे भी कंटिन्यू करने का मन करे। मूवी में मूवी में मैं कहीं पर भी ज़रा भी इंगेज नहीं हो पाया, पूरी तरह से इन्वेस्ट नहीं हो पाया। हाँ, चीज़ें समझ में आ रही हैं कि मूवी में क्या हो रहा है, लेकिन भाई चीज़ें समझ में आना एंड मूवी को एंजॉय करना दो अलग अलग बातें हैं। मैं बिल्कुल भी इंजॉय नहीं कर पाया इस film को। एंड कहानी ही कुछ खास नहीं है, तो कहानी पर मैं थोड़ा बहुत आ जाता हूँ, बता देता हूँ कि कहानी क्या है। तो film में जो विलन है यहाँ पर उसका नाम है Ezekiel Sims. उसको एक सपना आया कि तीन लड़कियाँ हैं जो उसको मारने वाली हैं एंड वो तीनों लड़कियाँ सुपर हीरो टाइप की कुछ हैं। एंड उसको सपना आता है कि वो तीन लड़कियां उसको मारने वाली हैं एंड वो चाहता है कि वो लड़कियां उसको मारें, उससे पहले वो उन लड़कियों को मार दे। दूसरी साइड यहाँ पर पैरामेडिक्स वाली Dakota Johnson है जिसका नाम है कैफी Cassandra. उसका ये है कि एक एक एक्सीडेंट हुआ जिसमें लगभग वो मर ही गई थी एंड उसके बाद वो बच जाती है, सर्वाइव कर जाती है। फिर उसके बाद उसको देजावू होने लगता है, मतलब उसको फ्यूचर दिखाई पड़ने लगता है, जो नियरली फ्यूचर है, जो करीब का है, जो आसपास है, जो होने वाली है, वो उसको दिखाई पड़ने लगता है। एंड वो देखती है कि एक आदमी है जो उन लड़कियों को मारने के पीछे पड़ा हुआ है एंड उसके बाद वो उन लड़कियों को बचाने के लिए निकल पड़ती है। मतलब मानवता के तौर पर ऐसा नहीं है कि उसकी कोई जिम्मेदारी थी या उन लड़कियों से उसका कोई संबंध है या कोई रिश्ता है, कुछ भी नहीं, बस उसको उन लड़कियों को बचाना है क्योंकि मानवता की वजह से लड़कियों को बचाने में वो लगी रहती पूरी मूवी में। एंड जो विलन है वो उनके पीछे पड़ा रहता है, वो लड़की उसको बचाने में लगी रहती है। एंड यही मूवी में कहानी है एंड यही ये है जो है यही है। एंड उसके अलावा ये जो तीनों लड़कियां हैं, क्यों, किस लिए उन लड़कियों की ज़िंदगी झंड है। एंड ये समझ में नहीं आता कि वो लड़कियां आगे चल के सुपर हीरो कैसे बनेंगी या क्यों बनेंगी या वो उसको क्यों मारेंगी। मतलब कुछ हिंट तो दो, कुछ समझाओ तो, तो कुछ ऐसा तो लगे कि हाँ भाई ये चीज़ें हो सकती हैं आगे चलकर ऐसी ऐसी हो गई तो वो मारने, वो लड़कियाँ उनको उसको मारने के लिए निकल पड़ेंगी, कुछ भी नहीं। एंड उसके बाद उसको सपना आया एंड वो उसके पास एक चीज़ है जो फास्ट एंड फ्यूरियस सेवन में थी, गॉड वाई। ऐसा उसके पास एक टूल है, कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं जिसे वो उसको ढूंढ लेता है। एंड मुझे ये समझ में नहीं आया कि उसके दिमाग में जो इमेज है, जो उसने सपना देखा है, वो सपने वाली इमेज कंप्यूटर पे पहुंची कैसे, ये उन्होंने कुछ बताया ही नहीं। एंड उसके बाद उसके बाद चलो ठीक है कि टेक्नोलॉजी की मदद से एक तस्वीर है पूरे शहर में, पूरी दुनिया में आप उसको ढूंढ लोगे, लेकिन ढूंढने को तो ढूंढने की बात तो तब आएगी ना जब आपके दिमाग से वो निकल के इमेज कंप्यूटर पर पहुंची कैसे।
ये उन्होंने बताया नहीं। एंड पूरी फिल्म में वो ढूंढता रहता है, मारने पे लगा रहता है एंड वो बचाने में लगी रहती है। ये कहानी है, यही किरदार हैं जिनको काफ़ी अच्छे से ना तो अच्छे से एक्सप्लोर किया गया है, ना अच्छे से डेवलप किया गया है, ना कैरेक्टर आर्क नाम की कोई चीज़ होती है जिसमें कोई बात हो, कोई फील हो, कोई इमोशन हो, कोई डेप्थ हो, जिसको देखते रहने का मन करे। एटलीस्ट थ्रिल होता, टेंशन होती, हमको डर लगता कि ये लोग ये ऐसा कर रहे हैं, अगर वो कहीं से पीछे से आ गया तो क्या हाल होगा, क्या क्या करेगा। तो वो चीज़ें बहुत सारी हो सकती थी, लेकिन इस फिल्म में कुछ भी नहीं है। एक्टिंग मुझे थोड़ी बहुत ठीक ठाक लगी है, बाकी मैंने कह ही दिया है screen play, writing, direction, treatment, potential, drama, masala, pacing सभी कुछ यहाँ पर लगभग ख़राब है पूरी तरह से इस फिल्म में। सो ये है, इससे ज़्यादा मुझे फिजूल में ना तो अपना टाइम वेस्ट करना है, ना आप लोगों का टाइम वेस्ट करना है। दो घंटे की मूवी को देखते देखते मेरे सर में दर्द हो गया एंड यहाँ पर कुछ भी नया जैसा कुछ भी खास कुछ भी अच्छा लगा ही नहीं। एटलीस्ट एक पर्टिकुलर सीन तो होता जिसको देखने का मन करता या ये लगता कि ये कुछ अच्छा है। मूवी 2003 में सेट है, तो ये है, आपने मूवी देखी है लिख के बताना। बाकी ना तो एक्शन अच्छा है, वी एफ एक्स हाँ कुछ हद तक अच्छा है, जो सिनेमेटोग्राफी है वो कुछ हद तक अच्छी है, मतलब वी एफ एक्स लगभग काफ़ी सारा अच्छा है, सिनेमेटोग्राफी भी अच्छी है, एक्टिंग भी कहीं ना कहीं अच्छी, तो लेकिन इन चीज़ों से होगा क्या, पेसिंग, राइटिंग, डायरेक्शन बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ इस फिल्म में हो सकता था। ये है ना तो एक्शन अच्छा है भाई, just one star out of five इस मूवी के लिए। मेरी नज़र में एक क्रैप है, महाबकवास फिल्म है जिसमें कोई बात है ही नहीं। मतलब सुपर हीरो मूवी में, मूवीज में जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि चीज़ों को लेकर, किरदारों को लेकर आपको डर लगे या कोई एक्साइटमेंट हो मूवी को देखते हुए, एक पागलपन हो, एक मैडनेस हो मूवी में, ये चीज़ें आप एक्सपीरियंस करेंगे। अगर आपने एंड गेम देखी होगी तो आपको पता चलेगा कि सुपर हीरो मूवी एक्चुअली होती कैसी है। कुछ यहाँ पर है ही नहीं। सो ये just one star out of five इस मूवी के लिए आपने देखी, अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी दस में से अगर आप लोग पूछें क्या, तो केवल two stars out of ten देखी है, लिख के बताना चाहें तो फैमिली के साथ देख सकते हैं। एंड एक चीज़ मुझे समझ में नहीं आई कि मतलब उसकी ज़िंदगी में उससे पहले कभी कुछ ऐसा हुआ ही नहीं, कुछ ऐसा झटका लगा ही नहीं उसको कि उसको देजा वू वाली फीलिंग आने लगी। मतलब अचानक से अभी ही क्यों, तीस साल की उसकी उम्र है, बहुत पहले भी ये तो चीज़ें हो सकती थी, ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि उसके साथ कोई घटना हुई हो एंड उसके साथ ऐसी चीज़ें होने लग सकती थी। तो बहुत कुछ इश्यूज हैं इस फिल्म में राइटिंग के नाम पर। तो फिर, फिर इन द एंड आपने देखी है, लेकिन बताना। बाकी मैं तो यही कहूँगा कि नहीं देखी है तो स्किप करो, छोड़ दो, इसमें कुछ भी अच्छा इस फिल्म में है ही नहीं। This is NiteshAnand thank you. बाकी एक रिक्वेस्ट हमेशा रहती है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। Thank you.